नमस्कार मैं हूँ वर्जिया और आप देख रहे हैं फिल्मी बीट बहुत चच्च धारावाई जोसी जोसी कोई नहीं एक ऐसा सीरियल जो सभी का फेवरिट रहा इस धारावाईक सेट जहां मोना सिंग को जोसी के रूप में लोग रियता मिली वहीं इस धारावाईक की वैंप रक्षंदा खान को भी मलिका के रूप में काफी ख्याती मिली अपने तीखे तेवरों के जरिये रक्षंदा ने इस भूमिका में अपनी खास पहचान बनाई और लोगों के बीच अपनी एक खास उपस्तिती दर्ज करवाई आई आपको बदाते हैं रक्षंदा खान से जुड़ी कुछ ऐसी बातें जो शायद आप नहीं जानते 27 सितंबर 1974 को मुंबई में जन्मी रक्षंदा टीवी के एक जानिमानी आक्ट्रिस है रक्षंदा वोईस ओवर आर्टिस्क भी है रक्षंदा की एजुकेशनल कॉलिफेकेशन है बी ए इंग्लिश लिट्रिचर 2003 में इनका डेब्यू हुआ जसी जसी कोई नहीं से रक्षंदा बेहल्थ खुबसूरत हैं उनका गोरा रंग नीली आखें और साथी दमदार परसनालिटी यह खुब यहां रक्षंदा को बाकी अक्ट्रसिस से अलग करती हैं उनका लुक बिलकुल फॉरनर जैसा है रक्षंदा नेगेटिव रोल के लिए जाने और पहचानी जाती है और रक्षंदा को नेगेटिव किरदार को परदे पर साकार करना पसंद भी है लेकिन वो टाइब्ड होनी से बचती हैं इसलिए क्योंकि सास भी कभी बहुत ही में वो तान्या के रूप में एक पॉजिटिव भूमिका निभा रही थी और उसमें वो जबरदस्त रोल में दिखी सभी ने उनके रोल को पसंद किया रक्षनदा एंकर भी है और वो बेहतरीन एंकरिंग करती है और अक्सर उन्हें एंकर करते भी देखा जा सकता है पस्नल लाइफ में वो बहुत होट और बोल्ड है वो नागिन 3 में भी नज़र आई नागिन थ्री शो में नजर आने वाले माहिर उर्फ, परल पुरी की मा, सुमित्रा सहगल उर्फ, रक्षन्दा खान, रियल जीवन में बहुत होट और ग्लामरस हैं। रक्षन्दा की एक बेटी भी है, पर यकीनन आप उन्हें देखकर ऐसा नहीं कह सकते। रक्षन्दा को फेवरिट फूर्ट की बात करें तो वो है पेस्ट्री चॉकलेट्स वेजिटेबल सुम। फेवरिट आक्टर है शारुक और माधुरे दिख्षित। कलर की बात करें तो वो है ब्लू और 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 इंच। रक्षन्दा ने सचन त्यागी से 15 मार्च 2014 को शादी की तो ये है रक्षन्दा खान की कहानी। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही।